फिर चेकने वीडियो में आप लोग का स्वागत है दोस्तों आज बात करेंगे अपने Facebook प्रफाइल पर लॉक कैस्टे लगाएं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम लोग चलेंगे अपने Facebook पर Facebook ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आप लोग को दिखने को मिलेगा उसके बाद यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर में थ्री लाइन बना हुआ है उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए मेन्यू के नीचे आपका पूरब फाइल खुल जाएगा अब यहाँ देखिए आपके प्रुफाइल के नीचे एड टू स्टोरी लिखा हुआ है उसके सामने ट्री डॉट बना हुए है तो हम लोग को थ्री डॉट पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए पांच में नंबर पर लुख क्लिक करेंगे उसके बाद यहां पर देखिए Lock your profile blue collar में सबसे नीचे लिखा हुआ है उस पर click करना है अब यहां पर देखिए आपका profile lock हो गया है तो चलिए देख लेते हैं उस पर back आएंगे एक बार और back आएंगे cut कर देंगे अपने facebook उसके बाद फिर से open करेंगे फिर से जाएंगे अपर प्रफाइल पर यहां पर देख सकते हैं कि हमारा lock प्रफाइल पर लग गया है यहां पर देख सकते हैं अब कोई भी विखती अधर आईडी से हमारा प्रफाइल नहीं खुल पाएगा और नहीं एल्बम तो चलिए चेक कर लते हैं दोसरे ID से कि हमारा Facebook प्रफाइल खुलता है या नहीं इसको हम कट कर देंगे उसके बाद लॉक आउट कर देंगे इस ID को उसके बाद देखिए मेरा दोसरा ID नीचे है उसके बाद हम यहाँ पासवट देदेंगे थोड़ा वेट लेगा अब यहाँ बदेखिए मेरा दोसरा ID खुल गया है उसके बाद यहाँ पर हम सर्च करेंगे तो already मैंने किया हुआ है तो उसको okay करेंगे अब यहाँ बदेखिए हमारा प्रफाइल जो है उसको okay करेंगे यहाँ पर देखिए लिख दे रहा है learn more find support और report photo यहीं लाख है तो guys अगर आपका Facebook पुराना है तो आप अपने Facebook पर प्रफाइल लॉक नहीं लगा सकते हैं क्योंकि आप अपने Facebook प्रफाइल तभी लगाएंगे जब आपका Facebook निउ हो तो new करने के लिए क्या करना होगा आपको अगर पुराना Facebook है तो उसको आपको अपडेट करना होगा अपडेट करने के बाद यहाँ पर देखिए कुछ ऐसा home screen आप लुक देखने को मिलेगा इसी के साथ दोस्तों कर चैनल प्रना है तो फिल चैनल को सचराइब प्रना भूलें और साथ ही विए लाइक में दबाना भूलें तक कर एसी वीडियो आप तक में सा मिलती रहें तो में दोस्तों नेक्स वुटेन तक के लिए जैहिंद वंदेमादरम